अलेकुम जी कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब तैरिया से होंगे तो चलिए आज की मेरी रेसिपी है सूजी कालवा जो पहुती यम्मी और बहुत ही प्लीशियस बनकर रेडी होता है तो फटा-फट से बिना टाइम बेस्ट के रेसिप को स्टार्ट करते हैं और बना कुछ खाने को मीठा बन करें तो फटा-फट से बनाएं सूजी कालवा जो बहुती एजी और बहुती कम टाइम में यह बनकर रेडी हो जाता है इसमें कोई भी बहुती कम टाइम लगता है कोई मिश्किल नहीं होता है ऐसे बनाने में और बहुत एजी होता है विचलिए जो टेबली स्पून देशी की डालूंगी, मैंने देशी की डाल दिया है, ये गरब हो गया है, तो अब मैं उसमें कुछ ट्राइफूर्स डालूंगी, मैं आधा कप काजू, एट करूंगी, और आधा कप यहां में बादाम एट करूंगी, अब इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छे से फ्राइ करूंगी, कुछ मिलिट के लिए इस अच्छे से रोस्ट करूंगी, अलका ब्राउन होने तक इसे मैं अच्छे से रोस्ट करना है, अच्छे से रोस्ट हो गई है, अब इसे मैं एक प्रेट में डिशाउट कर लोगी, अच्छे से निकाल लिया, अब इसमें फिर से मैं फ्र से फाइब टेबल स्पून के करीब देशी की एट करूंगी, अब इसे मैं गी के साथ अच्छे से रोस्ट होगी, अच्छे से रोस्ट करना है, अच्छे से रोस्ट करना है, अच्छे से लवातार इसे यह चलाना है, तो यह देख से स्याफ, इसे चलाते हुए रोस्ट करना है, अच्छे अब इसमें एक किलास पानी आट करोंगी, और पानी के साथ इसे पिर से रोस्ट करोंगी, तो फिर से मैं आदा किलास और पाइन डालूंगी और इसे अच्छे से रोस्ट करूंगी धग दूंगे और तो इसे 3 मिनट के लिए इसे धग कर पकाऊंगे इसे क्या है सूजी अच्छे से गल जाएगी तो ती हीनोट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि सूजी जो है वो फुल कर ती जादर लगने लगी है इस जायए भड़ बूंगे आप मीठा करन के साथ इसे जाया अच्छे से वैचरा प्रूंट करोंगी आप जीनी के साथ हमें सूजी की ने जली हो रोस्ट करेंगे तो विल्कुल और पक्रम्लार को रखने बिल्ट को हमें के सब्सक्राइब आप देख सकते तो की तरह से हमें चलाते हुए to जुर आप डोन कुरो रूस्ट करना है और फिर इँ अगर कम लगे तो हमें इस प्यम्त पर फिर से खी अट करना है तो मुझे घी कम लगा चाल तक मैंने टू टोटबल स्पूर्ट के करें फिर stre ही और इसी किसाथ फिर से अच्छे साह। इस पर वाओ एच्छ से आpage करेंगा एच्छे साह। और इसे हमें continue चलाते हुए रोस्ट करना है इस तरीके से अब यहां पर मैं आदा कप केसर वाला तूर इसमें डालूंगे इससे इसका फ्लेवर जो बहुत ही जायके वाला होता है बहुत टेस्ट यह हलवा बनकर रेडी होता है सुजी का अब मैंने जो ट्रैप रूट्स पहले से रखे थे प्राइब करके वह इसमें एड़ करूंगे और कुछ ट्रैप रूट्स में गानिशन के लिए बचा करूंगे अब तो उसे तीम नट में हलबा बनकर रिडी हो जाएगा यम्मी यम्मी सा और जो बहुत ही टीस्ट लेगी है बनकर यह हमें रोस्ट करते हुए इससे बुनना है इसी तरीके से हमें चलाते हुए इसे रोस्ट करना है आप देख सकते हैं अब इसमें मैं फ्लेवर के लिए लाइची पॉर्डर डालूंगी और इसके साथ इसे फिल्ट पर रोस्ट करूँगी और इसके बाद इसके फ्लेंट को मैं आफ कर दोगी और इसे ठंडा होने के लिए साइट पर रख दोंगे इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं खलवा जो बहुत अच्छे से सुजी जो है जल देई है और बहुत आपको लिखाते हैं तो यह देखिए मैंने इसे गार्णिश किया है मिल्ड्राइफ फूट के साथ और जो बहुत ही डिनीशियस और बहुत ही यम्मी बनकर रेटी हुआ है यह बहुत ही टिस्टी हल्वा बनता है आप इसे जरूर ट्राइब करिएगा और हल्वा पसंद है तो मेरे जो हल्वे वाली रेसिपी है आपको पसंद आया है तो कमेंट्स में मेरे फीडबैक ज़रू दीजिए गा और मेरे वीडियो को लाइक करना मेरे चैनल को सिस्क्राइब करना बिलकुल न खूले और वीडियो पसंद आए तो इसे बहुत सारा लाइक करें तो यह आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा और मेरे साथ शेर भी करिएगा कि आपको ये रेज़पी कैसी लेगा मैं इसे आपको ट्राइ करके भी दिखाती हूँ बहुती लाजवाब बहुती टिस्टी बनाया है पीछे लिए मैं ट्राइ करती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ कि ये कैसा बनाया है वीडियो पसंदा है तो इससे बहुत सारा लाइक करें साथ टेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर से मलाकात होगी तब तक के लिए तैंस पॉर वर्चिंग लाह प्रीज दौ में याज रिखिएगा बैर बैर